हेलो दोस्तों, मैं युग एक बार फिर से एक नए टॉपिक के साथ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। एंड आई होप कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ये डिस्कस करने वाले हैं कि oil seal के ऊपर लिखे नंबर्स को किस तरीके से रीड किया जाता है। फिर नेक्स्ट देखेंगे कि oil seal के मेन कंपोनेंट्स क्या-क्या होते हैं और एंड में डिस्कस करेंगे कि oil seal किन-किन रीजंस की वजहों से लीक होने लगती है। सो आइए बिना टाइम को वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। Oil seal का use gear box, oil lubricated pumps और गियर मोटर में ऑयल को हाउसिंग में सील करने के लिए किया जाता है ताकि वो ऑयल शाफ्ट के थ्रू हाउसिंग से बाहर लीक ना हो। Oil seal को कॉमनली शाफ्ट सील भी बोला जाता है। आइए सबसे पहले बात करते हैं उन नंबर्स की जो oil seal के ऊपर लिखे हुए होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, इस oil seal के ऊपर लिखा है 55, 90 और 10। सो इन नंबर्स में जो 55 है वो सील की आईडी, it means inner diameter को इंडिकेट करता है। सो इस अकॉर्डिंग इस oil seal की जो आईडी होगी वो 55 mm की होगी। नंबर का नेक्स्ट डिजिट जो कि 90 दिया गया है वो हमें इस सील के ओडी यानी कि सील की आउटर डायमीटर की साइज़ को बता रहा है। It means इस oil seal का जो आउटर डायमीटर होगा वो 90 mm का होगा। फिर सील की नेक्स्ट डिजिट हमें ये बताती है कि oil seal की थिकनेस कितनी होगी एंड इस सील में 10 लिखा हुआ है। सो इस अकॉर्डिंगली जो 10 mm है वो इस सील की थिकनेस होगी। और अगर बात की जाए oil seal के कंपोनेंट की, तो oil seal के तीन मेन कंपोनेंट होते हैं, जिनमें सबसे पहला है मेटल केस जो कि oil seal की ओडी में फिक्स किया जाता है और उसके ऊपर रबड़ की एक लेयर होती है। दूसरा कंपोनेंट है सील लिप जो कि सील के इंटरनल डायमीटर में होता है और शाफ्ट के रास्ते की सीलिंग को सील करने का काम करता है। Oil seal का तीसरा और सबसे जो इम्पोर्टेंट कंपोनेंट होता है वो है स्प्रिंग जो कि सील के लिप के अराउंड लगा होता है और लिप के ऊपर एक प्रेशर को बना के रखता है ताकि सील शाफ्ट के ऊपर प्रॉपर टाइट रह सके। सो oil seal के यही तीन बेसिक कंपोनेंट होते हैं। आइए नेक्स्ट अब डिस्कस करते हैं कि oil seal किन किन वजहों से लीक होती है या फिर ख़राब हो जाती हैं। तो दोस्तों, oil seal के लीक होने का सबसे बड़ा रीज़न है improper installation. It means oil seal को लगाते वक्त कभी-कभी हम सील को फिक्स करने के चक्कर में शाफ्ट के ऊपर सील को ज़बरदस्ती इंसर्ट करने की कोशिश करते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है कि oil seal को फोर्सली इंसर्ट करने से उसके आईडी की सरफेस में कट या फिर स्क्रैच आ जाते हैं और oil seal की शेप चेंज हो जाती है या फिर सील का जो लिप होता है उसकी स्प्रिंग लूज़ हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि oil seal ख़राब हो जाती है और gear box या पंप में शाफ्ट के थ्रू ऑयल का लीकेज शुरू हो जाता है।
Oil seal के लीकेज होने का जो दूसरा सबसे बड़ा रीज़न है वो है कि कई बार oil seal की आईडी की सरफेस की जो फिनिशिंग है वो प्रॉपर नहीं रहती है और oil seal की आईडी में कुछ मार्किंग के निशान रह जाते हैं, जो कि एक मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट होता है। सो ऐसी सिचुएशन में जब हम oil seal को शाफ्ट के ऊपर लगाते हैं तो सील बराबर नहीं बैठती और उस पॉइंट पे लीकेज की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। सो oil seal को लगाते वक्त आप यह भी चेक कर लें कि जो oil seal आप लगा रहे हैं उसकी इनर डायमीटर की जो सरफेस फिनिशिंग है वो प्रॉपर होनी चाहिए ताकि ऑयल लीकेज की कोई प्रॉब्लम ना आए। Oil seal या फिर शाफ्ट सील के लीकेज होने का जो थर्ड रीज़न है वो हो सकता है ब्रीदर चोकिंग। gear box और पंप में जो ब्रीदर लगे होते हैं अगर वो चोक हो जाएं तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि हाउसिंग के अंदर जो ऑयल है वो प्रेशराइज्ड हो जाता है, जिस वजह से ऑयल का टेम्परेचर भी बढ़ने लगता है और ऑयल के टेम्परेचर के बढ़ने की वजह से oil seal के ऊपर ज़्यादा प्रेशर लगने लगता है, जिस वजह से सील धीरे धीरे डैमेज होने लगती है। सो ये भी एक oil seal के लीक होने का बहुत बड़ा रीज़न हो सकता है। फोर्थ रीज़न जिस वजह से oil seal फेल हो जाती हैं वो है oil seal की पुअर क्वालिटी, because हमें हमेशा सॉफ्ट मटेरियल से बने हुए सील को ही यूज़ करना चाहिए। बट कई बार प्रॉपर नॉलेज न होने की वजह से क्या होता है कि हम सील के मटेरियल में ध्यान नहीं देते हैं और हार्ड मटेरियल से बने हुए सील को फिट कर देते हैं, जिस वजह से क्या होता है कि कुछ दिनों के बाद ही oil seal के ऊपर क्रैक आने लगते हैं और वो बहुत ही जल्दी ख़राब होने लगती है, जिस वजह से शाफ्ट के थ्रू ऑयल हाउसिंग से बाहर आने लगता है। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और यूज़फुल रही होगी। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you for watching.